प्रिय दोस्तों नमस्कार। आज के इस वीडियो में हम पढ़ेंगे सी कहाँ silent hota hai। देखिए, एस के बाद सी होगा तो वहाँ पर C silent hota hai। यदि एस के बाद सी होगा तो C silent hota hai। उदाहरण के लिए देखिए, एस के बाद सी होगा तो C silent hota hai। एस के बाद सी है तो यहाँ पर C silent है, अर्थात सी को नहीं पढ़ा जाएगा, तो इसे कहते हैं सीन। ठीक उसी प्रकार यहाँ है सेंट। इस वीडियो में इतना ही। Thank you, have a nice day.